हेलो दोस्तों, REVISION HUB में आपका स्वागत है। तो जो भी चैनल पे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो देख लीजिए, हम डिस्कस करने वाले हैं आज 10 क्वेश्चन करंट अफेयर के। तो देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन के साथ डिस्कस करते हैं बिना देरी के। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व शाकाहारी दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? एक नवंबर। एक नवंबर को जो है वो विश्व भर में विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। तो ये आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की लक्ष्मी भंडार योजना को स्कॉच पुरस्कार मिला है? आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल राज्य की योजना है लक्ष्मी भंडार योजना, उन्हें जो है वो स्कॉच अवार्ड मिला है। तो ये आप याद रखिएगा। अगर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री की बात बात कर ले तो ममता बनर्जी वहाँ की मुख्यमंत्री हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध किस व्यक्ति का निधन हुआ है? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा जमशेद जे ईरानी। जमशेद जे ईरानी जो, जो है उसे हम स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते थे और इन्हें का जो है हाल ही में निधन हो गया और ये उद्योगपति थे, ये भी आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में स्थित मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया है? आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान। राजस्थान राज्य में स्थित है मानगढ़ धाम, उन्हें जो है वो राष्ट्रीय स्मारक के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा घोषित किया गया है। तो ये आप याद रखिएगा। अगर राजस्थान की बात कर लें तो क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य जो है भारत का वो राज्य राजस्थान ही है और सेकंड स्थान पे मध्य प्रदेश आता है। तो ये भी आप याद रखिएगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री की बात कर लें तो अशोक गहलोत वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और कलराज मिश्र जो है वो राजस्थान के गवर्नर हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में स्थित रानीपुर देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना है? आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है रानीपुर, वो, वो जो है देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना है। तो ये भी आप याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश की बात कर ले तो जनसंख्या के दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है वो उत्तर प्रदेश ही है, ये आप याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान भी उत्तर प्रदेश में है, ये भी आप याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश का राजधानी लखनऊ और मुख्यमंत्री जो हैं वो योगी आदित्यनाथ है और गवर्नर आनंदीबेन पटेल वहाँ की गवर्नर है, तो ये भी आप याद रखिएगा। और लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीट उत्तर प्रदेश में ही है, ये भी आप याद रखिए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में पहले डेटा सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? आंसर क्या हो जाएगा? ग्रेटर नोएडा। ग्रेटर नोएडा में जो है वो पहले डेटा सेंटर का उद्घाटन किया गया है। इससे पहले जो है ग्रेटर नोएडा में जेवर एयरपोर्ट भी बनाया जा रहा है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। तो जेवर एयरपोर्ट कहाँ पर है? ग्रेटर नोएडा में। और पहला डेटा सेंटर भी ग्रेटर नोएडा में खोला गया है और ये जो है उत्तर प्रदेश का एक शहर है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहाँ दो हेलीपैड लॉन्च किया है? आंसर क्या हो जाएगा? लद्दाख। लद्दाख में जो है वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दो हेलीपैड लॉन्च किए हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। और हेलीपैड का अर्थ होता है जहाँ पे हेलीकॉप्टर उतरने और उड़ाने की व्यवस्था की जा सके। ये जो है लद्दाख में दो हेलीपैड का लॉन्च किया गया। और लद्दाख की बात कर लें तो लेह और लद्दाख, लेह उसकी राजधानी है और लद्दाख के उपराज्यपाल जो है वो राधा कृष्ण माथुर जो है वहाँ के उपराज्यपाल हैं। और 31 अक्टूबर को जो है 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख एक केंद्र शासित बना था, तो ये भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया का विमोचन किया है? तो आंसर क्या हो जाएगा? रेने नाबा। रेने नाबा की पुस्तक है न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया, तो ये भी आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण पुस्तक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूएनएचआरसी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में कितने मिलियन लोग जबरन विस्थापित हुए हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 103 मिलियन। 103 मिलियन लोग जो है वो यूएनएचआरसी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में जबरन विस्थापित हुए हैं। और यूएनएचआरसी का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? United Nation Human Right Council. तो ये यूएनएचआरसी का फुल फॉर्म होता है, कई बार एग्जाम्स में पूछ भी देता है। तो क्या हो जाता है? United Nation Human Right Council. तो ये आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्वोत्तर का एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क जो है वो अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। तो ये भी आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अरुणाचल प्रदेश की सीमा जो है वो चीन के साथ लगती है, सबसे ज़्यादा सीमा जो है अरुणाचल प्रदेश के साथ ही लगती है, तो ये भी आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ये थे दस क्वेश्चन जो कि आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। तो अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आज हम आपको एक क्वेश्चन के साथ छोड़े जाते हैं, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। एक नवंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार ने हाल ही में समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए समिति का गठन किया है? तो ये कल वाला क्वेश्चन है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में है लिख दीजिए। अगर आपसे क्वेश्चन का आंसर नहीं बन रहा है तो आप कल वाला वीडियो देखिए, आपको इस, इस, इसका आंसर पता चल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।